तो भाई लैपटॉप मार्केट का रूल क्या है कि भाई लैपटॉप लॉन्च होंगे, उसके अंदर हायर एंड वेरिएंट होते हैं, लोअर एंड वेरिएंट होते हैं, कुछ मिड वाले भी होते हैं, मतलब अलग अलग रेंज है ना, पचास साठ हजार सत्तर हजार से लेके डेढ़ लाख दो लाख ढाई लाख तक। एक हमारा एसूस ऐसा ब्रांड है जो महंगे लैपटॉप पहले निकालता है और सस्ते इतने लेट इतने लेट। भाई टफ एफ फिफ्टीन आया मार्केट में आई फाइव ट्वेल्व फाइव हंड्रेड H के साथ RTX 3050, वो भी दो हजार तेईस में सेवेंटी फाइव थाउजेंड के प्राइस पॉइंट के आसपास। और मेरा कमेंट सेक्शन तुमने भरपूर कर दिया तो मैंने कहा भाई मंगाना बनता है। सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में थर्टी फिफ्टी कितना वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि टफ डैश एफ फिफ्टीन इन्होंने डिसकंटिन्यू कर दिया, वो कहीं पे भी नहीं मिल रहा ना ऑनलाइन ना ऑफलाइन। तो अब seventy two seventy five thousand में ये भी एक कंपेटिटर मार्केट में आ गया। और भी बहुत सारे ऑप्शन है इस टाइम पे मार्केट में, जैसे नाइट्रो है, लेनोवो आइडिया पैड है, लेनोवो का लॉक है। सारे तुम्हारे सवाल मैंने पढ़े हैं इंस्टाग्राम पे जो स्टोरी डाली थी इस लैपटॉप के बारे में, सब हम कवर करेंगे कंक्लूजन में, तो कंक्लूजन मिस मत करना। अभी डब्बा छोड़ो यार, टफ इतना रिव्यू कर दिए। एक आपको डब्बे में से सुंदर सा लैपटॉप मिल जाएगा और साथ में एक 200 वॉट का पावर अडेप्टर। और इस लैपटॉप की टॉप लिड हमारे को मेटल में मिल जाएगी, ऊपर टफ का लोगो बन रखा है और ये जो लोगो है ना ये ऊपर से उभरा हुआ है, कोई ऐसा प्रिंट व्रिंट नहीं है। और चारों तरफ को स्क्रू टाइप के डिजाइन बन रखे हैं। एंड लैपटॉप का वेट डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा है, एक हाथ से लिड आराम से ओपन हो जाती है एंड मैक्सिमम कुछ इतनी लिड इसकी ओपन होती है। और स्क्रीन वॉबल हमारे को कुछ इतना मिलेगा जो कि ज्यादा भी नहीं है और कम भी नहीं है। और टॉप लिड फ्लेक्स हमारे को यहाँ पे कुछ इतना मिल जाता है। एंड यहाँ पे कीबोर्ड फ्लेक्स तो ना के बराबर ही है। बिल्ड क्वालिटी के मामले में भाई टफ लैपटॉप है तो एकदम tough and solid build quality है। और पीछे से लैपटॉप का डिजाइन कुछ ऐसा है जैसा हमेशा हमारे को टफ का मिलता है, एयर इंटेक के वेंट्स हैं और यहाँ पे कुछ पैटर्न टाइप का बना हुआ है। और इस लैपटॉप का वेट हमारे को 2.3 केजीज के आसपास मिल जाता है। बाकी लेफ्ट साइड में सारे पोर्ट्स हमारे को दे रखे हैं, राइट साइड में हमारे को एयर एग्जॉस्ट वेंट मिल जाता है और पीछे की तरफ भी एयर एग्जॉस्ट वेंट मिल जाते हैं। टॉकिंग अबाउट the keyboard, यहाँ पे हमारे को फुल साइज का कीबोर्ड मिलता है, नमपैड इंक्लूडेड है एंड ये सिंगल जोन वाला आरजीबी कीबोर्ड है, यानी कि कोई भी आप कलर चेंज करोगे तो पूरे के पूरे कीबोर्ड में एक ही लाइट जलेगी। बाकी इसके अंदर हमारे को डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स मिलते हैं जो आप इसके आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर में जाके चेंज कर सकते हो एंड चाहो तो कुछ कस्टमाइज्ड कलर भी आप लगा सकते हो। और ट्रैक पैड का साइज अच्छा खासा मिलता है हमारे को टफ के अंदर। ऊपर टफ की यहाँ पे ब्रांडिंग हो रखी है, चलने में स्मूथ है, मल्टी जेस्चर को सपोर्ट करता है एंड फुली क्लिकेबल वाला है। एंड बात करते हैं पोर्ट्स की। लेफ्ट साइड में हमारे को मिलता है पावर इनपुट का पोर्ट, एक RJ forty five LAN port, एक HDMI 2.0B वाला पोर्ट है, एक थंडरबोल्ट 4 पोर्ट यहाँ पे हमारे को मिल जाएगा जो डीपी 1.4 को सपोर्ट करता है, यानी कि डिस्प्ले आउटपुट आप इससे ले सकते हो। लेकिन इस थंडरबोल्ट 4 पोर्ट से कोई भी पावर डिलीवरी का सपोर्ट मेरे को नहीं मिला। बाकी एक और हमारे को USB 3.2 Gen 2 type C port मिलता है जो कि ये भी डिस्प्ले आउटपुट को सपोर्ट करता है, लेकिन इस पोर्ट से भी कोई पावर डिलीवरी का सपोर्ट नहीं है। उसके अलावा एक USB 3.2 Gen 1 type A port मिल जाएगा, एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाएगा और दूसरी तरफ हमारे को एक और USB 3.2 Gen 1 type A port मिल जाता है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ पोर्ट्स के मामले में तो कोई दिक्कत नहीं लगी, लेकिन पीडी का सपोर्ट नहीं है। पीडी का सपोर्ट होना चाहिए था। 2023 है, थंडरबोल्ट 4 पोर्ट है, तब भी पावर डिलीवरी नहीं चल रही, क्या बात है यार। बट यस, एक अच्छी बात है इस लैपटॉप के अंदर मक्स स्विच हमारे को मिलता है। इसके आर्मरी ग्रेड सॉफ्टवेयर के अंदर जाके हमारे को जीपीयू मोड करके मिलता है, जिसके अंदर अल्टीमेट, स्टैंडर्ड, इको मोड वगैरह मिल जाएगा। अल्टीमेट पे आप करोगे तो इंटरनल डिस्प्ले का आउटपुट चेंज हो गया, एक्सटर्नल डिस्प्ले पे हो जाएगा। और जितने गेम हमने टेस्ट करे हैं वो अल्टीमेट पे ही टेस्ट करे हैं ताकि पूरी परफॉर्मेंस आपको दिखाएं। बाकी आप अपने हिसाब से मोड चेंज करके ऊपर नीचे कर सकते हो। एंड यहाँ पर जब डिस्प्ले आउटपुट की बात चल रही है, एच से डिस्प्ले आउटपुट लोगे तो यहाँ पे RTX 3050 से मिलता है, टाइप सी पोर्ट से भी 3050 से मिलता है, थंडरबोल्ट 4 पोर्ट से हमारे को आयरिस एक्सिस आउटपुट मिलेगा, उसके अंदर ग्राफिक कार्ड का सपोर्ट नहीं है। और अगर आप भी अपने लिए ऐसा Gaming Laptop ढूंढ रहे हो और आप देहरादून या उत्तराखंड में रहते हो तो ये पार्ट देहरादून और उत्तराखंड वाले लोगों के लिए, बाकी लोग स्किप करके आगे जा सकते हो। ये लैपटॉप आया हमारे पास Laptop Store Dehradun की तरफ से एंड आप भी इनके स्टोर विजिट कर सकते हो, जो आपको CAPRI TRADE CENTRE मिल जाएगा, जो क्लॉक टावर के पास है। एंड इनके स्टोर का एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इनके पास सारी वैरायटी के लैपटॉप आपको मिल जाएंगे, thin and light, convertible, gaming, non gaming. तो अगर आप भी अपने लिए कोई भी लैपटॉप ढूंढ रहे हो तो इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो या इनके स्टोर भी विजिट कर सकते हो। एंड सारे पेमेंट मोड्स अवेलेबल हैं, कैश, क्रेडिट, ईएमआई, किडनी की बात कर लेना, देखो शायद मान जाए। <laughs> तो डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और इस लैपटॉप में मिलती है हमारे को 15.6 इंचेस की anti glare display, full HD वाली डिस्प्ले, 1920 बाई 1080 रेजोल्यूशन है एंड 16:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ आती है। 144 Hz का रिफ्रेश रेट हमारे को मिल जाता है विद एडेप्टिव सिंक। तो यहाँ पे आप ई स्पोर्ट्स गेमिंग वगैरह करोगे तो उसका पैनल अच्छा खासा एक्सपीरियंस आपको दे देगा। एंड बात करते हैं कलर्स वगैरह को लेकर, तो स्पाइडर एक्स प्रो से हमने टेस्ट किया था, यहाँ पे 48% एनटीएससी हमारे को इसके अंदर मिल जाएगी, 68% sRGB and 51% Adobe RGB। उसके अलावा 271 निट्स की पीक ब्राइटनेस इसके अंदर गई थी। तो यहाँ पे प्रैक्टिकली अगर इस डिस्प्ले के बारे में बताऊं तो उसके अंदर कलर ग्रेडिंग वाले टास्क आप नहीं कर सकते। नॉर्मल मल्टीमीडिया देखना हो, गेम वेम आपको खेलनी हो तो उसके लिए सही है। अगर आप सोचो किसी की वीडियो या फोटो कलर ग्रेड करोगे किसी क्लाइंट वगैरह के लिए तो इसकी डिस्प्ले आपका काम खराब करा देगी। वैसे दिखने में बेकार नहीं है डिस्प्ले, लेकिन वो होता है ना कलर एक्यूरेट डिस्प्ले होती है, तो कलर एक्यूरेट नहीं मिलेगी। वैसे टफ के बजट वाले वेरिएंट्स में हमेशा से इसी टाइप की डिस्प्ले मिलती है, तो यहाँ पे इसको आप बेसिक डिस्प्ले कह सकते हो। और ऊपर से इस डिस्प्ले की ब्राइटनेस भी इतनी ज्यादा नहीं है क्योंकि 270 निट्स के आसपास ही है। वैसे ब्रांड ने तो 250 निट्स मेंशन करी थी, बट टेस्ट करके 270 निकल गए and 270 is like okay okay. बहुत ही ज्यादा ब्राइट एनवायरनमेंट में आप चलाओगे तो डिस्प्ले विजिबल नहीं रहती।
और ये कुछ ऐसी इसकी वेबकैम की क्वालिटी है, माइक भी लैपटॉप का यूज हो रहा है, 720p वाला वेबकैम है। कैसी लगी क्वालिटी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ।
वैसे तो इसके अंदर हमारे को दो दो वॉट के दो स्पीकर मिलते हैं, लेकिन अगर दूसरे टफ से कंपेयर करूं तो इसकी साउंड क्वालिटी मेरे को थोड़ी सी बेटर लगी। पता नहीं शायद मेरे को वैसी लग रही है या सच में बेटर है, बट यहाँ पे मैं कह सकता हूँ डिसेंट क्वालिटी के स्पीकर हैं, ज्यादा ही लाउड भी नहीं है, ज्यादा ही खत्म भी नहीं है, ठीक ठाक सा एक्सपीरियंस देंगे। And best part about TUF, इसके अंदर मिलते हैं हमारे को 90 वॉट आवर की बैटरी। एंड 90 वॉट आवर की बैटरी पे अगर आप बेसिक यूसेज करते हो, लेकिन साइलेंट मोड पे अगर आप यूज करोगे, टर्बो मोड पे नहीं, जो आप इसके आर्मरी क्रिएट सॉफ्टवेयर में जाके चेंज कर सकते हो, उसमें आराम से पांच से छह घंटे का बैकअप मिल जाएगा। फिर जिसमें यूट्यूब वीडियो देखनी हो, डॉक्यूमेंट वाले काम करने हो या मूवी वगैरह देखनी हो, कोई भी हाई एंड टास्क नहीं, जैसे वीडियो एडिटिंग होगी, गेमिंग वगैरह होगी, उस सब के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि चार्जर प्लग इन करके करो, क्योंकि चार्जर प्लग इन करके जो सीपीयू की टीडीपी और जीपीयू की टीजीपी है ना, वो मैक्सिमम परफॉर्मेंस पे चली जाती है। तो यहाँ पे हमेशा की तरह बैटरी के मामले में कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं है। अब जरा तकनीकी बातचीत कर लेते हैं। Intel Core i5-12500H processor हमारे को इसके अंदर मिलता है, जो हमारा 12 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। 4 पी कोर्स मिल जाएंगे, 8 ई कोर्स मिल जाएंगे। एंड हमारे पास जो वेरिएंट है इसके अंदर है 16 GB RAM, dual channel में 3200 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली DDR4 RAM है एंड मैक्सिमम आप 32 जीबी तक अपग्रेड इसको कर सकते हो। उसके अलावा NVIDIA RTX 3050 हमारे को इसके अंदर मिल जाएगा, जो कि 4 GB VRAM वाला जीपीयू है एंड 95 what TGP के साथ आता है। एंड 512 GB की Gen 3 SSD हमारे को इसके अंदर मिल जाती है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आप देख सकते हो, लगभग मैक्स आउट वाली Gen 3 वाली स्पीड में कह सकता हूँ। उसके अलावा SSD के टोटल स्लॉट कितने हैं वो मेरे को नहीं पता, वैसे यूजुअली टफ में दो ही होते हैं, लेकिन इस मॉडल के अंदर कुछ ऊपर नीचे होगा तो मैं कह नहीं सकता। वैसे पर स्लॉट 2 TB तक मैक्सिमम सपोर्ट ये लैपटॉप करता है। और कनेक्टिविटी के मामले में WiFi 6 and Bluetooth version 5.2 and MS Office के बारे में क्या ही बात करें, टफ के सस्ते वेरिएंट्स में हमेशा से ही नहीं मिलता, इसके अंदर भी नहीं है, वैसे मेरे हिसाब से होना चाहिए था, आजकल बहुत लोगों को नीड होती है। वैसे दूसरे जुगाड़ भी इंस्टॉल करने के सब कर लेते हैं। और तकनीकी बातों के साथ कर लेते हैं थोड़ी सी परफॉर्मेंस की बात। सबसे पहले नंबर सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स आप अपने सामने देख सकते हो। उसके अलावा गीक बेंच सिक्स का बेंचमार्क आपके सामने है, क्रॉस मार्क बेंचमार्क हमने किया था, वीडियो पॉज करके देख सकते हो। एंड ये हमारा पीसी मार्क टेन का स्कोर है जो सिक्स थाउजेंड प्लस निकल गया भाई, अच्छा खासा निकाल दिया। और ये हमारा थ्री डी मार्क टाइम्स पाई जिसमें सीपीयू का स्कोर भाई बढ़िया निकल गया रहा, जीपीयू ऑब्वियसली थर्टी फिफ्टी है तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड के आसपास। और RTX three thousand series में ना ब्लेंडर बेंचमार्क पता नहीं चलता ही नहीं है शुरुआत से, तो आप ऑनलाइन स्कोर वगैरह चेक कर लेना उसका। एंड ये पे बेंचमार्क्स को रखते हैं साइड। ये जो प्रोसेसर है इसके आसपास के बहुत सारे ऐसे प्रोसेसर है जिसके लिए तुम्हारे माइंड में डाउट आएगा जो इसी प्राइस पॉइंट के आसपास के लैपटॉप में मिलते हैं, जैसे राइजन सेवन फोर्टी एट हंड्रेड है जो हमारा टफ आता है उसके अंदर। यहाँ पे अपने सामने आप देख सकते हो चाहे सिंगल कोर परफॉर्मेंस हो चाहे मल्टी कोर हो, यहाँ पे twelve five hundred H forty eight hundred H से बेटर है। उसके अलावा कंपेयर करते हैं इलेवन एट हंड्रेड एच से, क्योंकि टफ का एक इलेवन एट हंड्रेड एच वाला मॉडल भी चल रहा है online with RTX thirty fifty Ti। तो अगर सीपीयू की परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं तो ज्यादा बूस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको इलेवन एट हंड्रेड एच से ज्यादा बेटर परफॉर्म करता हुआ मिलेगा twelve five hundred H in multi core and single core both. उसके अलावा Ryzen seven seven five three five H S है जो हमारे को नाइट्रो मिलता है उससे भी बेटर परफॉर्म करता है। एंड यहाँ पे अगर कंपेयर करें ट्वेल्व फोर फिफ्टी एच से तो ऑब्वियसली ट्वेल्व फोर फिफ्टी एच से तो बेटर है ही। और यहीं पर लास्टली अगर कंपेयर करें राइजन सेवन सिक्सटी एट हंड्रेड H से, जिसका टफ हमने भी रिव्यू किया था रिसेंटली थर्टी फिफ्टी वाला, तो यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हो मल्टी कोर परफॉर्मेंस में सिक्सटी एट हंड्रेड एच बेटर है, लेकिन सिंगल कोर परफॉर्मेंस में ऑब्वियसली इंटेल हमेशा जीत जाता है एएमडी से। तो जहां पे भी गेमिंग की बात आती है वहां पे हमेशा इंटेल के प्रोसेसर की बात करते हैं because of better single core performance and gaming में सिंगल कोर परफॉर्मेंस ही काम आती है। अब बात कर लेते हैं प्रैक्टिकल ग्राउंड्स की कि लैपटॉप काम कैसा करता है। हमने इसके ऊपर फोर के सिक्सटी एफपीएस की वीडियो एडिटिंग करके देखी थी, आराम से बढ़िया मक्खन एक्सपीरियंस से देखा था। फिर उसके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स ऐड करनी हो, मल्टी लेयर वाली एडिटिंग करनी हो, जिस लेवल की एडिटिंग हम करते हैं उसके हिसाब से बता रहा हूँ। बाकी आपका प्रोजेक्ट बड़ा होगा, ज्यादा लेयर्स ऐड करोगे, ज्यादा इफेक्ट्स ऐड करोगे, उसके बाद प्रॉक्सी बनी नहीं बनी है, रॉ परफॉर्मेंस में चल रहा है जो भी है, उसके हिसाब से परफॉर्मेंस ऊपर नीचे हो सकती है। लेकिन ये वाला जो प्रोसेसर है वीडियो एडिटिंग के हिसाब से बढ़िया है। एंड उसके बाद बात करते हैं थ्री डी मॉडलिंग, आर्किटेक्चर या आफ्टर इफेक्ट्स वगैरह की, जहां पे आपके जीपीयू की ताकत यूज होती है, तो मैं कहूंगा उसके मामले में डिसेंट साइड है। इससे ऊपर मैं कहूंगा या तो आप फोर्टी फिफ्टी के लिए जाओ या थर्टी सिक्सटी के लिए जाओ या थर्टी सेवेंटी, फोर्टी सिक्सटी, थर्टी fifty और थर्टी फिफ्टी टी काम तो सारे करवा देंगे, लेकिन जो वी रैम का कंस्ट्रेंट है ना, एक लिमिटेड वी रैम है, वहां पे आपकी परफॉर्मेंस में थोड़ा बहुत लैग आपको देखने को मिलेगा जैसे जैसे आपका प्रोजेक्ट हैवी होता जाएगा, मतलब ज्यादा वी रैम कंज्यूम करता जाएगा। उसके अलावा डे टू डे टास्क करने हो कोई दिक्कत नहीं है, स्टूडेंट हो कोडिंग वोडिंग करनी है वो भी आराम से करवा देगा, म्यूजिक प्रोडक्शन वाले काम भी आराम से हो जाएंगे। एंड अगर सिंगल पीसी लाइव स्ट्रीम करनी है नॉर्मल वाली वो तो आराम से हो जाएगी, गेमिंग वाली करनी है वो भी ठीक ठाक ये करवा देगा, क्योंकि सिक्सटीन जीबी रैम वाला वेरिएंट है हमारे पास। अगर एट जीबी रैम है तो सिक्सटीन करवा लेना आज की डेट में, जो भी चाहे पुराने लैपटॉप है चाहे नए वाले है, सिक्सटीन जीबी मस्ट है भाई साहब। एंड हमारा टफ Gaming Laptop है तो गेम टेस्ट तो बनता है, हमने करे हैं गेम टेस्ट, कुछ नए ऐड भी करें जैसा आपने बोला था, तो गेम टेस्ट पे नजर मारो। फिर कंक्लूजन की बात करते हैं जहां पे घनघोर कंपैरिजन करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वैलोरेंट से। यहाँ पे रेजोल्यूशन सारे गेम में टेन एट्टी भी रखने वाले हैं, जो इसका अपना नेटिव रेजोल्यूशन है। सेटिंग्स को रखा हमने हाई पे, बाकी सेटिंग्स आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। और भाई यहाँ पे वैलोरेंट में हमारे को टू फिफ्टी एफपीएस के आसपास मिल रहे हैं, जितनी हमें उम्मीद थी 12500H से। और 16 GB RAM वाला वेरिएंट है मेरे पास, तो वो चीज ध्यान रखना। इसके अंदर 8 GB RAM वाले भी, अगर आप 8 GB RAM वाला ऑर्डर करोगे तो ऐसी परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप भी 16 GB करवा लेना। एंड यहाँ पे 40 टू 50 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है एंड 27 डिग्रीज हमारा रूम टेम्परेचर है, उसके बावजूद भी भाई 90 डिग्रीज तक टेम्परेचर जा रहे हैं इस लैपटॉप के। तो thermals are on the okay okay side. उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं फार क्राई 6, यहाँ पर रेजोल्यूशन रखा है 1080p और सेटिंग्स को रखा है हाई पे, अल्ट्रा पे नहीं रखा भाई, 3050 है। नीचे आप देख सकते हो वी रैम 4.27 GB तक जा चुकी है। और यहाँ पे कोई भी हमने अपस्केलिंग मेथड भी यूज नहीं करा, रॉ परफॉर्मेंस देखेंगे। एंड रॉ परफॉर्मेंस में हाई सेटिंग्स पे आराम से हमारे को 70 FPS के आसपास मिल जाएंगे, जिसके अंदर जीपीयू की वॉटेज आप देख सकते हो 85 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है और 95 वॉट टर्बो बूस्ट मिला के मैक्सिमम टीजीपी है इसकी। और देखा जाए तो गेमिंग की परफॉर्मेंस 3050 के हिसाब से बढ़िया निकाल के दे रहा है। उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं RDR2 ultra settings पे, जिसके अंदर हमारे को 75 टू 80 FPS मिल रहे हैं DLSS quality पे, और यहाँ पे 60 FPS के आसपास मिल रहे हैं DLSS of पे, और 1080p resolution के हिसाब से 3050 के हिसाब से भाई बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है। उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं हम GTA 5, सेटिंग्स को रखा है वेरी हाई पे, वेरी हाई हाई का मिक्सचर जो अपने आप उठा लेता है, और उसमें एज एक्सपेक्टेड आराम से हमारे को 110 120 FPS के आसपास मिल रहे हैं। सीपीयू और जीपीयू के टेम्परेचर यहाँ पे हायर साइड है, लैपटॉप के थर्मल्स इसके डिसेंट साइड है, बहुत ज्यादा बुरे भी नहीं कह सकते और बहुत ज्यादा अच्छे भी नहीं है, ओके ओके थर्मल्स है इसके, क्योंकि 40 वॉट पावर ड्रॉ करने के बाद भी 26 टू 27 डिग्रीज रूम टेम्परेचर होने के बाद भी 90 प्लस टेम्परेचर जा रहे हैं। वैसे हम जो लैपटॉप टेस्ट करें विदाउट कूलिंग पैड टेस्ट करें, अगर कूलिंग पैड लगाएंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस तो खैर आएगा। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं साइबरपंक, सेटिंग्स को रखा है अल्ट्रा पे, और यहाँ पे DLSS 2 ही मिलेगा हमारे को, क्योंकि 3000 सीरीज का कार्ड है, तो DLSS off और DLSS quality पे 5-7 FPS का फर्क हमारे को मिलेगा। एंड ये 1080p पे अल्ट्रा सेटिंग्स पे, लेकिन रे ट्रेसिंग ऑफ पे आपको आराम से 40 FPS के आसपास मिल जाएंगे, जिससे मैं कह सकता हूँ रे ट्रेसिंग के बिना तो हमारा 3050 ठीक ठाक कैपेबल है। उसके बाद हमने टेस्ट किया रे ट्रेसिंग को अल्ट्रा पे कर गए, एंड उसके बाद तो भाई 3050 ने बोला ना भैया मैं रॉ में नहीं खिलवा सकता, मैं सिर्फ 15 FPS दे पाऊंगा, बिल्कुल खत्म, यानी कि गेम प्लेबल नहीं है। वहीं पे अगर आप DLSS को यूज करते हो, DLSS 2 मिलेगा ऑब्वियसली इसके अंदर क्वालिटी में, तो भी हमारे को 20 प्लस FPS ही मिलेंगे, जो कि प्लेबल नहीं है। तो अगर रे ट्रेसिंग के साथ साइबरपंक खेलने का मन है तो आपको सेटिंग्स को हाई पे या मीडियम पे खेलना पड़ेगा, अल्ट्रा पे नहीं खिलवा पाएगा। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं वॉच डॉग्स लीजन, यहाँ पे हमने सेटिंग्स को रखा है हाई पे, एक तरफ DLSS off है, एक तरफ रखा है क्वालिटी पे, एंड यहाँ पे DLSS off और क्वालिटी पे एज सच कोई खास डिफरेंस नहीं आ रहा। और हाई सेटिंग्स पे रॉ परफॉर्मेंस में भी हमारे को भाई प्लेबल FPS मिल रहे हैं, लेकिन अभी तक हमने रे ट्रेसिंग को नहीं लगाया था, रे ट्रेसिंग के बिना वाली परफॉर्मेंस है ये। उसके बाद हमने रखा सारी सेटिंग्स को सेम और रे ट्रेसिंग को कर दिया था हाई पे, एंड रे ट्रेसिंग को हाई करने के बाद DLSS off पे तो भाई 20 FPS मिल रहे हैं, जो कि प्लेबल नहीं होते। लेकिन वहीं पे अगर DLSS को क्वालिटी पे कर देते हैं ना, तो भी हमारे को 25 टू 30 FPS के आसपास मिल रहे हैं, जो कि ठीक ठाक प्लेबल होते हैं। तो यहाँ पे आपको सेटिंग्स को मीडियम या मीडियम से नीचे करना पड़ेगा अगर आपको रे ट्रेसिंग के साथ खेलना है, इसलिए RTX 3000 series ray tracing के लिए इतनी कैपेबल मैं कहता हूं कि नहीं होती। नॉर्मल रॉ परफॉर्मेंस के हिसाब से 3050 एक डिसेंट ग्राफिक कार्ड है। उसके बाद स्पाइडरमैन मुरली भैया वेरी हाई सेटिंग्स पे टेस्ट कर रहे हैं, रे ट्रेसिंग को ऑफ रखा है एंड उसमें हमारे को 45 टू 50 एफपीएस के आसपास मिल जाएंगे। फिर चाहे डीएलएसएस ऑफ पे रखो या डीएलएसएस क्वालिटी पे रखो। डीएलएसएस 3 देखने के बाद डीएलएसएस 2 देखते तो ऐसा लगता है भाई ये किसी काम की थी भी या नहीं थी, पहले तो अच्छी लगती भी थी, अब तो ऐसा लगता है चार पांच सात एफपीएस बढ़ जाते हैं, इससे क्या ही फर्क पड़ेगा परफॉर्मेंस पे। और उसके बाद सेम प्रीसेट और सेम डीएलएसएस पे टेस्ट किया, लेकिन इस बार रे ट्रेसिंग को हाई पे कर दिया था। एंड रे ट्रेसिंग को हाई पे करने के बाद प्लेबल एफपीएस मैं कहूंगा यहाँ पे स्पाइडरमैन में हमारे को मिल रहे हैं थर्टी टू फोर्टी एफपीएस के आसपास डीएलएसएस क्वालिटी लगाने के बाद। बाकी इससे ज्यादा एफपीएस चाहिए तो सेटिंग डाउन कर लेना। थर्टी फिफ्टी में कहूंगा ट्रिपल ए टाइटल के हिसाब से ओके ओके ग्राफिक्स कार्ड है, लेकिन फिर वही बात है पैसे जितने भरोगे उस हिसाब से तो आइटम मिलेगी आपको। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं हॉगवर्ट्स लेगेसी, अल्ट्रा सेटिंग्स हमने यहाँ पे रखी है एंड रे ट्रेसिंग को भी यहाँ पे अल्ट्रा पे रखा हमने। थर्टी फिफ्टी के अंदर भाई डीएलएसएस क्वालिटी लगाने के बाद हॉगवर्ट्स लेगेसी बढ़िया चल रहा था, फोर्टी टू फोर्टी फाइव एफपीएस मिल रहे थे हमारे को कॉम्बैट के अंदर, जो कि अच्छे खासे प्लेबल होते हैं। वहीं पे अगर रॉ परफॉर्मेंस भी देखें रे ट्रेसिंग के साथ तो भी हमारे को थर्टी फाइव प्लस एफपीएस मिल रहे हैं जो कि प्लेबल होते हैं। एंड यहाँ पे मैं एक चीज कहूंगा कि जो सिनारियो हम दिखा रहे हैं उसके हिसाब से एफपीएस है, बाकी गेम का सीन थोड़ा बहुत चेंज होगा, कैसा कॉम्बैट है, कैसे आसपास के टेक्सचर्स हैं, उसके ऊपर एफपीएस वेरी कर सकते हैं। इससे जस्ट आप एक आइडिया ले सकते हो कि हाँ इस ग्राफिक कार्ड पे ये गेम कैसा चल पाएगा। उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं जंग का भगवान God of War high settings पे। एंड यहाँ पे लेफ्ट साइड में कोई भी अपस्केलिंग मेथड नहीं है, राइट साइड में डीएलएसएस को क्वालिटी पे रखा है। एंड ये हाई सेटिंग्स पे थर्टी फिफ्टी पे गॉड ऑफ वॉर में आपको प्लेबल एफपीएस मिल जाएंगे लाइक फिफ्टी टू सिक्सटी एफपीएस के आसपास, जिसमें डिफरेंट डीएलएसएस क्वालिटी या डीएलएसएस ऑफ की परफॉर्मेंस आप अपने सामने देख ही सकते हो। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं last of us medium preset पे टेस्ट कर रहे हैं। एंड लेफ्ट साइड में डीएलएसएस ऑफ है, राइट साइड में डीएलएसएस को क्वालिटी पे रखा है। एंड यहाँ पे देखा जाए तो मीडियम सेटिंग्स पे RTX 3050 ना आजकल के सारे गेम्स खिलवा देता है ठीक ठाक सेटिंग्स पे, और मीडियम सेटिंग्स में भी बहुत ज्यादा वीरैम या कंज्यूम करता है। इस वजह से आप देख सकते हो ना कि रैम शेयर हो रही है, फोर्टीन जीबी के आसपास रैम यूज हो रही है। इसलिए सबको मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि भाई सिक्सटीन जीबी रैम तो करवा लेना अगर आपको ढंग की गेमिंग करनी है अपने लैपटॉप में। तो भाई ये था मेरी तरफ से इसका पूरा रिव्यू। अब बात कर लेते हैं कंपैरिजन की, जो कंपेटिटिव लैपटॉप है। सबसे पहले आता है नाइट्रो का 2023 वाला वेरिएंट, जो Ryzen 5 7535HS वाले प्रोसेसर के साथ आता है। बाकी सारा कुछ स्क्रीनशॉट मारा होगा, स्क्रीन पे आप देख सकते हो। ये लैपटॉप हमारे को आज की डेट में 69,000 का मिलता है। एंड प्रोसेसर का कंपैरिजन मैंने आपको ऊपर बता ही दिया। देखो प्रोसेसर के मामले में 12500H बेटर है, लेकिन जिस प्राइस पॉइंट पे आज की डेट में चल रहा है ना और आगे सेल में और भी सस्ता होने की उम्मीद है, तो ये ज्यादा वैल्यू फॉर मनी बनता है। यहाँ पे दोनों के अंदर एक एक प्लस और एक एक माइनस है। नाइट्रो में DDR5 RAM है, टफ में DDR4 है। वहीं पे टफ में 90 वॉट आवर की बैटरी है एंड इसके अंदर 57.5 वॉट आवर की है। तो आपका जैसा यूसेज आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हो। टफ की बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी बेटर मिलेगी आपको एज कंपेयर टू नाइट्रो। फिर उसके बाद नाइट्रो 5 का दूसरा वेरिएंट आया था 12500H वाला, जो आज की डेट में 70,000 का चल रहा है। एंड टफ के कंपैरिजन में नाइट्रो की बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी लोअर साइड है एंड बैटरी थोड़ी सी लोअर साइड है। तो अगर ये दोनों चीजें आपके लिए जरूरी है तो आप टफ के लिए जाओ, जिसके अंदर आपको ज्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे। 74 टू 75,000 में एट जीबी रैम वाला वेरिएंट मिलेगा। मेरा सिक्सटीन जीबी रैम वाला जो मैंने रिव्यू किया था वो 77 78,000 का जाएगा। तो मैं कहूंगा नाइट्रो ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है, लेकिन कहीं ना कहीं चीजें ऊपर नीचे हो जाती हैं। उसके बाद आता है लेनोवो का लॉक, जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है 12450H के साथ RTX 3050, और वो हमारे को 79,000 का मिलता है। एंड 12450 H की परफॉर्मेंस 12500H से काफी कम है। अगर आप सिनेबेंच का स्कोर भी कंपेयर करोगे तो 3000 पॉइंट्स का डिफरेंस कम से कम निकल के आता है। लेकिन यहाँ पे लॉक में हमारे को मिलते हैं दो बेनिफिट्स, एक तो DDR5 RAM होगी और इसका जो 3050 है वो हमारे को छह जीबी वीरैम वाला मिलता है। लेकिन अभी इसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता, फ्यूचर में जब रिव्यू करेंगे ना तब एग्जैक्ट बताएंगे कि आपको लेना चाहिए या नहीं। उसके बाद आता है हमारा आइडिया पैड गेमिंग, जिसके अंदर हमारे को i5-12450H मिलता है 3050 के साथ, एंड वो आज की डेट में 70,000 का चल रहा है। देखो प्रोसेसर तो लोअर साइड है, मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन ये 70,000 में ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर 16 GB RAM मिल रही है इसी प्राइस पॉइंट पे, DDR4 वाली ऑब्वियसली, एंड साथ में MS ऑफिस भी मिल रहा है। तो अगर आपको सीपीयू उतना ज्यादा पावरफुल नहीं चाहिए, 12450H और 12500H पे थोड़ा सा डिफरेंस तो है, तो आप अपने पैसे बचा के आइडिया पैड गेमिंग के इस वाले वेरिएंट के लिए जा सकते हो। बट कितना करता है वो थोड़ा सा आपको भी चूज करना पड़ेगा कि मुझे क्या ज्यादा चाहिए, मेरी जेब में कितने पैसे हैं, वो सब देख के। एंड लास्टली सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी लगा मेरे को डेल G15, जो हमने ऑलरेडी रिव्यू कर रखा है, 12500H वाला, RTX 3050 वाला, 68,000 में 8GB RAM वाला है। तो 2-3 हजार एक्स्ट्रा डालोगे तो आपको 16 GB RAM मिल जाएगा 71,000 रुपीज में। एंड ओवरऑल टफ के कंपैरिजन में बढ़िया है क्योंकि DDR5 RAM मिलती है, बिल्ड क्वालिटी सॉलिड है, प्राइस पॉइंट अच्छा है। बस यहाँ पे हमारे को दो डिफरेंसेस मिलते हैं, एक तो डिस्प्ले को लेकर टफ के अंदर आईपीएस पैनल है एंड डेल के अंदर WVA पैनल है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी पे अगर आप अलग अलग लैपटॉप देखोगे ना तो इतना ज्यादा डिफरेंस पता नहीं लगता। एंड दूसरा डिफरेंस है बैटरी को लेकर, टफ में 90 वाट आवर बैटरी है जो इसका प्लस पॉइंट है। डेल G15 के अंदर हमारे को 56 वाट आवर की बैटरी मिलती है जो एक मेजर ड्रॉबैक है, लेकिन फिर भी मैं कहूंगा डेल G15 ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है अकॉर्डिंग टू प्राइस। एंड यहीं पे बात कर लेते हैं कंक्लूजन की कि ये लैपटॉप कहां पे स्टैंड करता है आज की डेट में और क्या ये आपको आज की डेट में लेना चाहिए। तो मैं कहूंगा भाई इस प्राइस पॉइंट पे नहीं, अभी जल्द सेल आने वाली है, सेल के अंदर ये लैपटॉप आपको अगर 70,000 के आसपास तक मिलता है तो ज्यादा वैल्यू फॉर मनी होगा। अभी 74, 75 या 16 GB RAM करवा लोगे तो 77,000 तक पड़ेगा, जिसमें ये ओवर प्राइस्ड है। एंड दूसरा मेजर सवाल, 3050 क्या 2023 में फ्यूचर प्रूफ है? 3050 कह लो या 3050 Ti कह लो, तो मेरा सिंपल सा आंसर यही है, देखो फ्यूचर प्रूफ चीज खरीदनी है तो पैसे ज्यादा भरने पड़ेंगे, अगर पैसे ज्यादा नहीं है तो ऑब्वियसली 3050 के लिए आपको जाना पड़ेगा, या और टाइट बजट है तो 1650 के लिए या 2050 के लिए भी आप जा सकते हो। तो फ्यूचर प्रूफिंग तो देखो पैसे के हिसाब से ही होते हैं, जैसा आपका बजट है उसके हिसाब से हम लैपटॉप दिखाते रहते हैं। चॉइस आपके हाथ में है कि आपको क्या चीज कैसे लेनी है। बस मेरी तरफ से इतना ही था आज की वीडियो में। अगर पसंद आई वीडियो तो लाइक मार देना, पहली बार आप सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।